Welcome बच्चों, मैं प्रवीण अरोड़ा टीम CLC से। आज अपन डिस्कशन करेंगे माइनर थ्री जो आपका है। माइनर थ्री में अगर कहें तो टॉपिक लेंगे अपन हाइड्रोकार्बन का, जो आपका पेपर हुआ है हाइड्रोकार्बन, इसका पेपर सॉल्यूशन करते हैं बेटा। नो डाउट पेपर आपका अच्छा गया होगा, लेकिन फिर भी कुछ डाउट रहे हों तो वो अपन इसमें क्लियर कर लेते हैं। चलिए बात शुरू करते हैं। ये आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन था बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन है most reactive with HBr। HBr के साथ हाईएस्ट रिएक्टिव जो है, मोर रिएक्टिव जो है वो आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है एथीन मॉलिक्यूल, सेकंड ऑप्शन है iso beauty iso butene molecule, third option है propene molecule and fourth option है एथाइन मॉलिक्यूल। अब आ, बात आती है HBr के साथ रिएक्शन की, तो HBr के साथ जो रिएक्शन है बेटा वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन वैरायटी की होती है। टाइप्स ऑफ रिएक्शन अपन कहें तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, और ये जो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है वो ईन में एज कंपेयर आइन से ज्यादा बेटर होती है। तो नो डाउट ये ऑप्शन तो अपना नहीं रहेगा, ऑप्शन इनमें से रहना है। इनमें से रहना है तो बेटा यहाँ पे दो फैक्टर होते हैं। एक है इन पे जब आप रिएक्शन करवाते हैं तो आपको रिएक्शन में बॉन्ड ओपनिंग करनी होती है, और बॉन्ड ओपनिंग से क्या होता है, एक कैटायन फॉर्म होता है। कैटायन जहां बेटर फॉर्म होगा वो ज्यादा बेटर है। और एक अपन ये भी देख सकते हैं डबल बॉन्ड पे डेंसिटी इलेक्ट्रॉन की, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, इलेक्ट्रोफाइल का फर्स्ट अटैक होगा तो इलेक्ट्रोफाइल वहीं जाएगा जहां पे न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा हो। तो अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हमें मालूम है इस मॉलिक्यूल में ये दोनों मेथिल डोनर का बिहेव कर रहे हैं। यहाँ पे वन डोनर है और यहाँ पे जीरो डोनर है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा रिच जो होगा वो क्या होगा, आइसोब्यूटीन। और उसमें ये भी ऑप्शन है कि आप बॉन्ड को ओपन करेंगे तो कैटायन भी थ्री डिग्री फॉर्म होगा, और थ्री डिग्री कैटायन जो होता है एज कंपेयर वन और टू डिग्री ज्यादा बेटर होता है। तो इसलिए सभी फैक्टर जो फेवर में जा रहे हैं वो किसके जा रहे हैं, आइसोब्यूटीन के। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट देखें इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 47। 47 में क्या गिवन है? 47 में देखिए बेटा, how many dibromobutane will be form. आपको इस रिएक्शन में डाइब्रोमो प्रोडक्ट का नंबर बताना है, डाइब्रोमो प्रोडक्ट कितने फॉर्म होंगे। तो बेटा यहाँ पे एक स्टीरियो का क्वेश्चन है, Br2 की रिएक्शन आप कराने जा रहे हो और Br2 की रिएक्शन जो है वो एंटी एडिशन वाली होती है। आपका जो मॉलिक्यूल यहाँ पे गिवन है वो एक ट्रांस मॉलिक्यूल, कौन सा, ट्रांस।
तो ट्रांस है, यहाँ एंटी है, एक ट्रिकी रिएक्शन है, सेम सेम मिले सिमेट्री आ जाए, तो यहाँ ट्रांस और एंटी दोनों सेम सेम नेचर हो गया, तो दोनों का सेम नेचर, जिस नेचर का सबस्ट्रेट है उसी नेचर का आप उस पर एडिशन कर रहे हैं, सिमेट्री आएगी। सिमेट्री मतलब मीजो प्रोडक्ट होगा, मतलब प्रोडक्ट कुछ इस टाइप का होगा, टॉप बॉटम पे मिथाइल होगा, और जो Br की आप एंट्री कराना चाह रहे हैं वो Br one sided लगेगा, तभी आपका मॉलिक्यूल मीजो कैटेगरी का होगा, क्योंकि एक ट्रिक होती है सेम सेम मिले सिमेट्री आ जाए मॉलिक्यूल मीजो कहलाए। तो मीजो मीजो अगर अपन कहेंगे तो वन ही होगा, फिर उसमें दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं, तो यहाँ पे आपको वन देना चाहिए। चलिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद अपन क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं। 48 में क्या कह रहा है, 48 में compare electron density on benzene ring. आपको मालूम है जो थ्री मॉलिक्यूल गिवन है उनमें सब में बेंजीन रिंग है। अब बेंजीन रिंग पे आपको बताना है डेंसिटी, बोले तो बेंजीन रिंग कौन सी इलेक्ट्रॉन के पॉइंट ऑफ व्यू से रिच है, ये आपको कम बताना है। तो अगर इसमें अपन देखें तो ये जो बेंजीन रिंग आप देख रहे हैं, इस बेंजीन रिंग के लिए ये कैसा बिहेव कर रहा है, प्लस are का, मतलब डेंसिटी इंप्रूव करने का ये भी कर रहा है। हालांकि यहां से अपन देखें तो ये वाले H जो है वो हाइपर कॉन्जुगेशन से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं, ये भी एक पॉजिटिव फैक्टर है इस बेंजीन रिंग के लिए। लेकिन अगर अपन सेकंड मॉलिक्यूल में जाते तो देखो यहाँ पे ये जो हाइपर कॉन्जुगेशन है ये तो सेम है, फर्स्ट मॉलिक्यूल लाइक है, यहाँ पे भी टू एच का था, यहाँ पे भी टू एच का है, बट यहाँ जो ये ऑक्सीजन का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व था ये बोथ साइड इन्वॉल्व होने लगा, क्योंकि ये जो सीओ है ये भी तो रेजोनेंस करेगा, तो कहीं ना कहीं इस लोन पेयर की डायरेक्शन बैक साइड में भी रहेगी, तो उसका जो लॉस होगा वो बेंजीन रिंग को होगा। और अगर आप थर्ड में देखते हैं तो थर्ड में तो बेटा जी ये जो ग्रुप है वो माइनस are का है, डोनेट नहीं करेगा विड्रॉ करेगा, तो ये एक ऑर्डर में ही सेटल है। फर्स्ट रिंग में देखें तो प्लस एच प्लस are दोनों ही बेनिफिट रिंग को मिल रहे हैं डेंसिटी इंप्रूव करने में। सेकंड में देखें तो प्लस are poor हो गया, और थर्ड में देखें तो प्लस are की जगह तो माइनस are आ गया, तो इसलिए सबसे रिच जो रिंग है वो फर्स्ट है, फिर सेकंड है, फिर थर्ड है। फर्स्ट सेकंड थर्ड आपका फर्स्ट ऑप्शन में ही गिवन है, फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है इसके लिए फिट रहा है। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49। 49 में क्या गिवन, 49 में अगर अपन देखें तो 49 में आपके पास ये मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल एक एल्कीन है, एल्कीन पे आप एच बी आर परऑक्साइड की रिएक्शन करवाना चाहते हैं, मेजर प्रोडक्ट। आपको मालूम है बेटा एच बी आर परऑक्साइड आ जाता है तो A M K R product बनते हैं इन जनरल। और वैसे अगर टेक्निकली सोचें अपन तो एच बी आर पेरोक्साइड के अंदर जो रियल अटैकिंग पार्ट होता है आर डी एस में, रेट डिटर्मिनेटिंग में, वो बी आर होता है। उसको आप एक ऐसी लोकेशन पे स्टे करवाएं कि इंटरमीडिएट बेटर बने। तो बेटा इसने अटैक करना है, यहां जाके अटैक करना है, बॉन्ड का यहां पे होमोलिसिस होगा। अगर उसका स्टे आप यहां करा दें तो फॉर्म फ्री रेडिकल जो होगा वो कैसा होगा, टू डिग्री। यहाँ पे फ्री रेडिकल आएगा जिसकी बोथ साइड में उसको अल्फा एच मिलेंगे। अगर वही अटैक आप यहाँ कराते हैं तो आपका फ्री रेडिकल क्या होगा, वन डिग्री। तो क्यों बनाए हम वन डिग्री जब हमें टू डिग्री मिल रहा है, इसलिए प्रोडक्ट अपने आप एम के आर हो जाता है। तो यहाँ पे टर्मिनल कार्बन पे बी आर आएगा, फर्स्ट में नहीं है, सेकंड में, सेकंड में तो वैसे ही इसने ओनली एच बी आर की रिएक्शन का प्रोडक्ट बता दिया है तो बताना ही नहीं, तो यहाँ पे खराश इफेक्ट अप्लाई नहीं किया इसने, आ, ये भी रॉन्ग है। और यहाँ अपन कहें तो ये बिल्कुल राइट है बेटा टर्मिनल के ऊपर। और इसको आप ऐसे देख भी सकते हैं, आप ये वाली स्पीसी फॉर्म कर लीजिए, बी आर को अगर आउटर साइड में ऐड करते हैं, फ्री रेडिकल यहाँ फॉर्म करते हैं तो उसको यहाँ से टू एच और यहाँ से वन एच, टोटल थ्री एच का बेनिफिट मिलता है। और यहीं पे अगर आप इस बी आर को एंटर कराते हैं यहाँ पे, कोई थर्ड लोकेशन तो पॉसिबल ही नहीं है, डबल बॉन्ड पे इंटरेक्शन होनी है, तो फ्री रेडिकल बनता है बेटा ये वाला, जिसके पास अल्फा एच होता वन। इसीलिए हम ज्यादा बेटर जो समझते हैं वो कौन सा रहता है, ये वाला। तो ये फर्स्ट रॉन्ग हो जाता है, सेकंड तो पॉसिबल ही नहीं है, थर्ड आएगा, और फोर्थ में भी अपन कहें तो इस लोकेशन पे तो जाने का मतलब ही नहीं है बेटा, ये भी रॉन्ग है। तो आंसर आपका जो फाइनल रहेगा वो क्या रहेगा, थर्ड। नेक्स्ट देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी में देखिए बेटा क्या कह रहा है, फिफ्टी में क्या कहा है इस, a hydrocarbon X on catalytic hydrogenation give n butane. भाई आपके पास कोई हाइड्रोकार्बन है, फॉर्मूला है C four H eight C N H two N. अब C N H two N formula जो होता है वो यूज होता है किसी ईन के लिए, किसी साइक्लोएन के लिए। ऐसे फॉर्मूला से भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। बाकी उसने लैंग्वेज दी है कैटालाइटिक हाइड्रोजिनेशन में एन ब्यूटेन दे दे। आप एक ऐसा मॉलिक्यूल देखें जिसके रिडक्शन का प्रोडक्ट एन ब्यूटेन हो, तो फर्स्ट वाले में पॉसिबल है कि वो एन ब्यूटेन प्रोवाइड कराए, सेकंड वाले में पॉसिबल है एन ब्यूटेन प्रोवाइड कराए, थर्ड और फोर्थ में भी पॉसिबल है, लेकिन थर्ड फोर्थ ऑप्शन आपको नहीं लेना। क्यों नहीं लेना? फॉर्मूला देखो सी फोर एच एट है और थर्ड फोर्थ में देखो थ्री और टू फाइव और वन सिक्स, क्योंकि ये formula C N H two N minus two वाला है। तो इसका मतलब अगर आप थोड़ा सा फॉर्मूला पे बेस्ड भी चल रहे हैं तो दो ऑप्शन तो इजीली आपने कट कर दी। अब लेकिन फर्स्ट और सेकंड में से कौन सा आंसर होगा ये भी आपने आगे और देखते हैं। X on addition with H B R form only single bromo compound. भाई अब एक कंडीशन और आती, फर्स्ट कंडीशन तो ये है सी फोर एच एट का मॉलिक्यूल है और कैटालाइटिक हाइड्रोजिनेशन में एन-ब्यूटेन में कन्वर्ट होगा। वो कंडीशन बेटा ये दोनों के दोनों ही सेटिस्फाई करते हैं, क्योंकि दोनों के रिडक्शन के बाद उनका पाई निकालने के बाद एन-ब्यूटेन बनने वाला है। लेकिन जो नेक्स्ट कंडीशन उसने लगाई है ना, वो नेक्स्ट कंडीशन आपकी सेटिस्फाई कर पाएगा ओनली सेकंड मॉलिक्यूल। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों? देखो बेटा, अगर आपने फर्स्ट मॉलिक्यूल के अंदर HBr की इंटरेक्शन करवाई ना, तो HBr की इंटरेक्शन में H plus और Br minus जब जाएंगे तो बॉन्ड की ओपनिंग अगर यूं से आप करेंगे तो ब्रोमो जाएगा टू डिग्री पे, टू ब्रोमो ब्यूटेन, और अगर आपने बॉन्ड की ओपनिंग ये कर दी तो वन ब्रोमो, हालांकि वो माइनर बनेगा पर प्रोडक्ट तो बनेगा ना। लेकिन अगर आप टू ब्यूटीन लेते हैं तो टू ब्यूटीन में बेटा बॉन्ड को लेफ्ट ओपन कर लो या राइट ओपन कर लो, हर केस में ब्रोमो टू पे ही जाएगा, तो इसलिए आपका फाइनल आंसर जो रहता है वो टू रहता है। ठीक है, चलिए और देखते हैं इसके बाद अपन नेक्स्ट 51 में देखें अपन क्या दिया हुआ है। 51 में देखें बेटा, टू मिथाइल ब्यूटेन है, टू मिथाइल ब्यूटेन है, तो टू मिथाइल ब्यूटेन क्या है पहले तो आप ड्रॉ कर लीजिए। ये बेटा टू मिथाइल ब्यूटेन है। अब इसमें आ, क्या है ये बताना है। Nine one degree chemically identical hydrogen, two two three degree chemically identical hydrogen, six one degree chemically identical hydrogen, four two degree chemically identical hydrogen. तो यहाँ पे ये ओवरऑल क्वेश्चन जो है इस मॉलिक्यूल में ये जानना चाहता है कि सिमिलर बिहेवियर के, सिमिलर केमिकल बिहेवियर के एच कितने हैं। तो बेटा पहली बात तो ये कि यहाँ पे जो एच है वो थ्री है, यहाँ जो एच है वो थ्री है, यहाँ जो एच है वो थ्री है, यहाँ जो एच है वन है, और यहाँ जो एच है वो टू है। ठीक, अब अगर सिमिलर की बात करूं तो यहां से लेके यहां तक वाला जो एरिया है ना वो पूरा वन डिग्री है। रिमेनिंग अगर मैं कहूं तो ये ये वाला आपका थ्री डिग्री हो गया, ये वाले दोनों आपके टू डिग्री हो गए। तो या तो two two degree two hydrogen similar, अब four two degree four two degree तो इसमें प्रेजेंट ही नहीं है, तो इसलिए इस ऑप्शन पे तो आपको जाने की कहीं जरूरत ही नहीं। Six one degree chemical identical, अब यहां पे आपको ये जो वन डिग्री दिखाई दे रहे हैं वो टोटल नाइन दिखा रहे हैं। अब नाइन दिखाई दे रहे हैं और नाइन में यहां पे ये कह रहा है सिक्स और फर्स्ट ऑप्शन में कह रहा है नाइन, और two three degree chemically identical, three degree के टू हाइड्रोजन ही प्रेजेंट नहीं है बेटा, ये जो नंबर है ना टू, ये मैच ही नहीं कर रहा, ये भी छोड़ दीजिए। अब आपका आंसर आएगा बेटा या तो वन या थ्री। देखो ऑप्शन की पूरी हेल्प लेनी है आपको, तो वन या थ्री में से अगर इनिशियल फेज में देखते हैं तो हमें लगता है नाइन के नाइन वन डिग्री है, बट बेटा ऐसा नहीं है। क्यों? यहां पे जब अपन सिमिलरिटी की बात करते हैं ना, तो सिमिलरिटी के कई क्राइटेरिया, ये सभी वन डिग्री हैं, इनका नंबर सब पे थ्री थ्री है, और यहां पे अगर मैं कहूं तो सब के सब sp3 hybrid carbon के पार्ट है। ये तीन तो है सिमिलरिटी, वन है डिफरेंस। वो क्या है? इन इन वन डिग्री के जस्ट बाद वाला कार्बन बेटा टू डिग्री है और इन वन डिग्री के जस्ट बाद वाला थ्री डिग्री है, तो मैं इन सिक्स को इक्वल मानूंगा, ये थ्री कार्बन इसके इक्वल नहीं आएंगे, तो आपको नाइन आंसर नहीं देना चाहिए बेटा, सिक्स देना चाहिए। क्लियर है? और ये रीजन है यहाँ पे आपका जो आंसर रहना है वो ये रहेगा। चलो बेटा इजी है, बस थोड़ा सा आपको सोच के करना था इसको। नेक्स्ट देखिए बेटा, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 52 पे आई। 52 पे क्या कह रहा है? 52 पे what is major product of the following reaction. आपको एक रिएक्शन गिवन है, रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट आपको बताना है। आपके पास क्या है? आ, एक ब्रोमो मॉलिक्यूल है, एक अनसेचुरेटेड ब्रोमो है। रिएजेंट जो दिया एल्कोहलिक KOH दिया, साथ में हीट दे दी, ये पूरा कॉम्बिनेशन आपको मालूम है एलिमिनेशन के लिए होता है। अल्कोहलिक KOH जो होता है वो डीहाइड्रोहेलोजिनेशन कराता है। जो मॉलिक्यूल गिवन है वो ये था, ब्रोमो था। यहाँ पे आपके पास थ्री कार्बन में यहाँ पे Br आ रहा था। अब इस Br के पास बेटा डीहाइड्रोहेलोजिनेशन के लिए H इधर भी है और H इधर भी है, तो यहाँ पे आपको बताना था कौन सा प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट। मेजर की बात क्यों आ रही है बेटा? क्योंकि अगर आप इस HBr को निकालते हैं, डबल बॉन्ड यहां आता है, तो प्रीवियस डबल बॉन्ड के साथ उसका कॉन्जुगेशन सेट होता है। और अगर आप यही बात इस H के साथ करेंगे, ये H और ये Br निकालेंगे तो डबल बॉन्ड तो आ जाएगा, लेकिन कॉन्जुगेशन सेट नहीं होगा, हाफमान प्रोडक्ट होगा। तो मेजर का है तो आप सेटजेफ बताओ, सेटजेफ बताना है तो बेटा फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग है और सेकंड तो बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि इसने अल्कोहलिक KOH नहीं एक्वस KOH, क्योंकि यहाँ पे अगर एक्वस KOH होता तो हम बिल्कुल इस प्रोडक्ट को भी लेते। ये भी छोड़ दीजिए, ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर मुझे दिखाई दे रहा है। डबल फिर डबल का कॉन्जुगेशन फिर मिथाइल, जो मैंने यहाँ पे बताया, ये रिएक्शन पॉसिबल है, ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, और ये वाला तो फिर पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये तो एक्वस KOH में होता है, तो इसलिए आंसर फाइनल रहा अपना थर्ड। क्लियर है बेटा? चलिए और देखते हैं इसके बाद अपन क्वेश्चन नंबर 53 पे आई। 53 में क्या कहना चाह रहा है? 53 में कह रहा है मेजर प्रोडक्ट बताना है आपको। मेजर प्रोडक्ट बताना है तो यहां पे देखो बेटा क्या है, एनबीएस सनलाइट। आपको मालूम है एनबीएस सनलाइट कहां पे काम करता है, एलाइलिक या बेंजाइलिक लोकेशन पे। जो मॉलिक्यूल यहां पे अपने को गिवन है वो ये था, इसमें एनबीएस की जो फंक्शनिंग है वो इस एच पे है, इस वाले एच को निकालो और यहां पे ब्रोमिनेशन करा दो, बट साथ में कंडीशन है मेजर प्रोडक्ट देना है बेटा। तो देखो इस एच को निकालने के बाद वैसे एक फेज ऐसी आएगी, पाई बॉन्ड, मिड में वैकेंसी, पाई बॉन्ड। तो इसमें एक ऑप्शन ये भी है कि यहाँ पे एक रेजोनेंस हो जाए, ये इलेक्ट्रॉन मान लो यहाँ शिफ्ट कर दें, ये यहाँ शिफ्ट कर दें, तो एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये भी फॉर्म हो जाएगी इसके लिए।
भाई आप अटैक Br का यहां भी करा सकते हैं, आप अटैक Br का यहां भी करा सकते हैं, पर ये प्रोडक्ट एज कंपेयर ज्यादा बेटर है क्योंकि पाई पाई अल्टरनेट हो जाएंगे, जबकि यहां पाई पाई का अल्टरनेट ऑर्डर नहीं होगा। तो मेजर बताना है तो मुझे लगता है Br अपने को यहां अटैक कराना चाहिए। तो अब देखो इसमें ऑप्शन, ये फर्स्ट वाला तो डायरेक्ट स्ट्रेट है कि आपने बीच की लोकेशन आइडेंटिफाई करी और उसके ऊपर Br की एंट्री करा दी, लेकिन उसने मेजर कहा है क्योंकि पाई पाई प्रोडक्ट के अंदर कहीं कॉन्जुगेशन में नहीं है, छोड़ दो इसे। अगर और ऑप्शन ना हो तो ले लेंगे, और भी देखते हैं। नेक्स्ट वाले के अंदर देखो वही दिया जो मैंने आपको कहा, ये वाला दे रखा है इसने, पाई पाई का अल्टरनेट ऑर्डर दे दिया, Br दिया है, तो ये लेना चाहिए। और थर्ड में तो बेटा दोनों पाई में से एक पाई गायब कर दिया, ये नहीं कर सकते क्योंकि पाई कंज्यूम ही नहीं होगा इस रिएक्शन में, ये ये गलत है। और लास्ट वाले में अपन कहें तो यहाँ पे फिर वही बात, पाई वन रह गया, ये भी पॉसिबल नहीं है। सेकंड फाइनल आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 54 में देखें क्या कह रहा है। 54 में कह रहा है when sodium propionate is heated with soda lime. देखो बेटा ये है आपके पास सोडियम प्रोपियोनेट, ठीक। सोडा लाइम क्या है? NaOHCaO soda lime है। आ, तो प्रोडक्ट बताना है। 2021 के पेपर में भी ये क्वेश्चन आया है आपका, डीकार्बोक्सिलेशन का, इसमें से एक रिएजेंट मिसिंग था डीकार्बोक्सिलेशन का। तो बेटा यहाँ पे ये CO2 निकल जाता है और बोले तो ये जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, यहाँ से एक H लेकर के एथेन में, क्योंकि डीकार्बोक्सिलेशन में CO2 release होती है, तो सोडा लाइम के साथ प्रोडक्ट जो बनना है वो ये वाला बनना है बेटा, ठीक है। डायरेक्ट है, कोई कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, सोडा लाइम अपन कहें तो सोडा लाइम यहाँ पे काम करता है एक डीकार्बोक्सिलेटिंग एजेंट का, तो ये CO2 यहां से निकल जाती है और एक हाइड्रोकार्बन प्रोडक्ट यहाँ पे बन जाता है। नेक्स्ट देखें, इसके बाद 55 में आइए। 55 में क्या कह रहा है? 55 में एक एल्कीन गिवन है, HBr के साथ रिएक्शन गिवन है। आपके पास जो एल्कीन है बेटा वो ये वाली HBr के अंदर आपको मालूम है फर्स्ट अटैकर H plus रहेगा क्योंकि रिएक्शन का नेम इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, ठीक। तो इसने इस बॉन्ड को ओपन किया, बॉन्ड ओपन वहीं क्यों हुआ, ये क्यों नहीं हुआ? क्योंकि अगर आपके पास 2 डिग्री कैटायन बन रहा है तो अपन 1 डिग्री क्यों बनाएं? तो सबसे पहले आप कैटायन बना लीजिए 2 डिग्री। अब अगर वो रीअरेंज होने का चांस रखता है तो वो भी दीजिए। अब इसमें भी रीअरेंजमेंट के दो ऑप्शन है, एक तो आप यहाँ वाले कार्बन से एक H लेकर के इसको 3 डिग्री बना सकते हैं, जो ना करें क्योंकि डिग्री इंप्रूवमेंट से बेटर है आप रिंग का साइज एक्सटेंड कर दें। तो ये रिंग हो जाएगी बेटा जी 5 की। 5 में ये वाला जो कार्बन है ये रिंग के आउटर रहेगा, और जो कार्बन ये वाला कार्बन मैंने बाहर रखा, यहाँ पे ये बॉन्ड आगे सेट हुआ तो यहाँ वाला एक प्लस आ रहा है, तो कहाँ पे, जिस कार्बन पे आप मेथिल शो कर रहे हैं वो तो ये वाला, इसके जस्ट बैक साइड पे प्लस है, तो या तो यहाँ पे प्लस शो कर लो या यहाँ पे। तो एक रीअरेंजमेंट का स्टेप आपको और कराना होगा। यह हाइड्राइड यहाँ शिफ्ट होकर के इसको किसमें कन्वर्ट करेगा बेटा, थ्री डिग्री में, और थ्री डिग्री पे फिर एंट्री करा दीजिएगा आप किसकी, H plus आपने एंटर करा दिया, बी आर और एंटर करा दीजिए। तो ऐसा कोई प्रोडक्ट देखो, फर्स्ट रॉन्ग है, सेकंड बिल्कुल राइट है बेटा, जैसा अपन स्ट्रक्चर चाह रहे हैं वैसी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि यहाँ पे जब आप बी आर एंटर कराएंगे तो ऐसा ही एक प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा। ठीक है, चलो तो यहाँ आप समझ गए होंगे सामने वाला क्या जानना चाह रहा है, रीअरेंजमेंट के बारे में देखना चाह रहा है। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में अपन कैटायन का प्रॉपर रीअरेंजमेंट कर पाते हैं क्या। चलिए नेक्स्ट देखिए बेटा, इसके बाद नेक्स्ट वाले में गिवन है आइन और आइन पे टू एच ओ सी एल। तो देखो करना क्या है, आप बॉन्ड को यहां ओपन करेंगे, जैसे एक पैटर्न रहता है एल्कीन में एल्काइन में अपन कहें, तो यहाँ पे इस बॉन्ड को अपन यहाँ ओपन कर देते हैं। तो HOCl के अंदर आपको मालूम है OH माइनस पोल होता है, Cl अपन कहें तो प्लस पोल होता है। तो यहाँ प्रोडक्ट कुछ इस टाइप का बनाना है हमें, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो जाएगा, आउटर साइड में तो आ जाएगा Cl और इनर साइड में न्यूक्लियोफाइल OH। फर्स्ट अटैक तो ऐसा होगा। फिर सेकंड अटैक के टाइम आप बॉन्ड को राइट ओपन करिए, ओपन तो लेफ्ट में कर सकते हैं पर राइट ओपन का फेवर क्या है, यहां जो प्लस आएगा उसको ऑक्सीजन के लोन पेयर का रेजोनेंस बेनिफिट होगा। अब आप, आपका लॉजिक हो सकता है सर अगर हम लेफ्ट ओपन कर दें तो प्लस को Cl के लोन पेयर का रेजोनेंस मिलेगा, लेकिन उसे आप अवॉइड करिएगा बेटा, क्योंकि सेम ऑर्बिटल का रेजोनेंस ज्यादा बेटर होता है। कार्बन और ऑक्सीजन में two p two p interaction होगी, जबकि कार्बन Cl में टू पी थ्री पी, तो बॉन्ड ओपनिंग राइट साइड जानी चाहिए। राइट साइड जाएगी, इसका मतलब आपने नेक्स्ट मॉलिक्यूल की एंट्री का भी रास्ता बता दिया। यहाँ Cl था, बॉन्ड अगर यहाँ ओपन हो रहा है तो Cl फिर यहाँ आएगा, यहाँ पे बेटा OH OH आएगा, सेम कार्बन पे टू OH स्टेबल नहीं होते, वाटर लूज करेंगे तो ये ये वाला कार्बन बेंजीन के पास वाला कार्बन कार्बोनिल में कन्वर्ट होगा। अब आप अपने ऑप्शन चेक करिए, ये तो बिल्कुल रॉन्ग है क्योंकि Cl की जो एंट्री है वही उन्होंने रॉन्ग करा दी। नेक्स्ट वाले में Cl की एंट्री प्रॉपर है और ये वाला कार्बन कार्बोनिल में कन्वर्ट हो रहा है, मैंने बताया है, तो ये बिल्कुल सेकंड ऑप्शन में दिखाई रहा है। थर्ड में अपन कहें तो इनकम्प्लीट रिएक्शन है, ऐसा नहीं होगा, आपने देखा रिएक्शन दो बार करानी, वन टाइम थोड़ी करानी, तो इसलिए ये भी नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट वाले में जाएं अगर अपन तो ये भी नहीं, यहाँ पे Cl की एंट्री नहीं दिखा रही, तो ये सेकंड ऑप्शन जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57, 57 में देखो बेटा क्या कहता है। 57 में कह रहा है which is correct reaction. आप रिएक्शन देखिए, करेक्ट उसमें से सेलेक्ट करिए। जैसे यहाँ पे आपके पास ये मॉलिक्यूल गिवन है आइन, और उसके ऊपर जो रिएक्शन गिवन है उसका नेम है कुचरोव रिएक्शन, वाटर एडिशन। अब वाटर एडिशन अगर आपको इस एल्काइन पे कराना है तो आपकी बॉन्ड ओपनिंग राइट नहीं होनी चाहिए। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों, अभी जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन में तो आप ऐसा कर रहे थे, यहाँ पे बेंजीन थी, बेंजीन के बाद यहाँ ट्रिपल था, आप बेंजीन की साइड में बॉन्ड ओपनिंग कर रहे थे। अभी अपन ऐसा क्यों कर रहे हैं बेटा जी, बैक साइड का ग्रुप एक विड्रॉवर ग्रुप है, छीनने वाला, तो उसके जस्ट सामने अपन प्लस कैसे रख सकते हैं। तो बॉन्ड की ओपनिंग आपकी जानी है बेटा लेफ्ट, लेफ्ट जानी है तो आपको ऐड क्या करना है, आपको ऐड करना है वाटर। तो वाटर का न्यूक्लियोफिलिक पोर्शन जो नेगेटिव पोल है, आपको मालूम है बॉन्ड अपन ने वहां ओपन किया तो यहाँ अंदर तो क्या आएगा एच और बाहर क्या आएगा OH। क्या उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट है? नहीं, उसके अकॉर्डिंग नहीं, क्योंकि अगर बाहर की साइड में ये बॉन्ड ओपन आप करते हैं इस मॉलिक्यूल में तो इस इस वाले कार्बन के ऊपर अटैक किसका होगा, OH OH, और OH OH का अटैक होकर के वाटर निकल के कार्बोनिल बनना है, जो कि अपोजिट साइड में दिखा रहा है, तो ये तो बेटा रॉन्ग हो गया, करेक्ट रिएक्शन नहीं है। सेकंड वाले में जाए तो बेटा ये पूरा जो कॉम्बिनेशन है इसको कहते हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में क्या होता है, AMKR water add, AMKR water add कराना है तो बेटा यहाँ ये ये वाला कैटायन टू डिग्री है, मैं अपोजिट चलूं वन डिग्री पे OH ऐड करूं तो ये भी इसने नहीं राइट दिया, ये इसने रॉन्ग कर दिया, फिर AMKR ने किया, गलत हो गया। थर्ड वाले में जाए HCl peroxide, हालांकि परऑक्साइड का HCl पे कोई इंप्रेशन नहीं आता है, परऑक्साइड HBr के साथ ही इंपैक्ट करता है, HI के साथ, HF के साथ, HCl के साथ रिएक्शन नॉर्मल होती है, नॉर्मल होती है तो बॉन्ड की ओपनिंग नॉर्मल रहेगी, मिड वाले कार्बन पे Cl जाएगा, लेकिन मिड वाले कार्बन पे वो फिर Cl नहीं दिखा रहा, तो ये भी रॉन्ग है। तो नन ऑफ these option ठीक रहेगा, करेक्ट रिएक्शन तो अपन कहेंगे नन ऑफ these, answer आपका जाएगा फोर्थ। ठीक है, चलो और देखिए बेटा नेक्स्ट, इसके बाद 58 नंबर क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है। 58 में देखिए which is correct reaction, reaction given है, करेक्ट बतानी है आपको। आपके सामने एक ईन है, आप उसके ऊपर HCl reaction करा रहे हैं, HCl की रिएक्शन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होती है। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में अपन जानते हैं क्या होता है, ये बॉन्ड ओपनिंग होगी, कैटायन जो फॉर्म होगा वो कौन सा, टू डिग्री, और टू डिग्री जब अपडेट होगा तो इस H को भी अपनी साइड शिफ्ट कर लेगा, तो थ्री डिग्री लोकेशन पे Cl minus की एंट्री कराना, जैसा बिल्कुल परफेक्ट इसने दे रखा है। ओके है ये रिएक्शन, कोई प्रॉब्लम नहीं।
सेकंड वाले में जाएं, आप HBr की रिएक्शन करा रहे हो, यही पैटर्न यहाँ फॉलो होगा। आप बॉन्ड को ओपन करिए, बेटर कैटायन बनाइए, फिर उसे और बेटर करने के लिए इस मेथिल को शिफ्ट कर दीजिए यहाँ पे और थ्री डिग्री पे Br की एंट्री कराइए, जो इसने रॉन्ग कर दिया बेटा। ये Br इसने यहाँ डायरेक्ट स्टे करा दिया, मतलब इसने क्लासिकल कार्बोकैटायन वाला पैटर्न फॉलो नहीं किया, तो ये तो रॉन्ग हो गई। फर्स्ट बिल्कुल राइट है, ए वाली जो है प्रॉपर है, बी रॉन्ग है। अब आता है सी। सी में आपको दिया dilute H two S O four. Dilute H two S O four मतलब वाटर ऐड करना है। अब वाटर ऐड करना है तो आपको मालूम है आपको फाइव मेंबर रिंग दी है, ऊपर डबल बॉन्ड दिया है, ये बॉन्ड जो है वो यहाँ ओपन होगा, यहाँ ओपन होने के बाद यहाँ पे कैटायन बनेगा टू डिग्री, फिर आप रिंग एक्सटेंड करेंगे, रिंग का साइज होगा सिक्स का, मिथाइल उसके साथ आउटर रहेगा, और यहाँ पे मिथाइल वाला जो कार्बन है उसकी जस्ट बैक साइड में प्लस है, तो एक बार रीअरेंजमेंट का स्टेप आप और ले लीजिए, एक बार रीअरेंजमेंट और कराते हैं तो ये कैटायन हो जाएगा बेटा जी थ्री डिग्री। अब इसके ऊपर आप एंटर करा दीजिए OH, जैसा इसने बिल्कुल करवा रखा है, तो ये भी राइट है, ए भी राइट है, सी भी राइट है, तो ऑप्शन में ए और सी दोनों कहाँ मिल रहे हैं आपको, ये रहे बेटा ए और सी, तो इसलिए आपको सेकंड आंसर देना था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद नेक्स्ट वाले में क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 59। 59 में देखिए क्या गिवन है। 59 में एक एल्कीन गिवन है, HBr peroxide, बहुत फेमस रिएक्शन, Kharasch effect, AMKR alkene, AMKR addition करवाना, क्योंकि ये जो पूरा कॉम्बिनेशन है इसके लिए हमारी डायरेक्ट समरी है कि अटैकर होता है Br, क्योंकि होता क्या है, पेरोक्साइड जो है, पेरोक्साइड अपनी होमोलिसिस करके फ्री रेडिकल बना लेता है, वो फ्री रेडिकल HBr के अंदर होमोलिसिस करा के Br free radical बना देता है, और Br free radical का मोटो क्या होता है, एक ऐसी जगह पे जाके स्टे करना जिससे अच्छा इंटरमीडिएट फॉर्म हो। तो आपके सामने जो स्पीसी गिवन है वो ये वाली थी बेटा, ठीक है। इसमें आप इस बॉन्ड को यूं कट कर सकते हैं, होमोलिसिस होना है, होमोलिसिस होने के बाद आपके पास दो चांस है, आप या तो फ्री रेडिकल इस कार्बन पे रख लो, या दूसरा चांस है आप फ्री रेडिकल इस वाले कार्बन पे रख लो। अब आपको कहां बेटर लगता है, यहां मुझे इसलिए बेटर लगता है क्योंकि इसके पास इस कार्बन पे H, H, H और इस बैक वाले कार्बन पे भी H, four H जो इसे स्टेबल कर रहे हैं, जबकि यहां पे आप रखते हो तो उसके पास नंबर ऑफ H जो स्टेबल करने वाले, हाइपर कॉन्जुगेशन करने वाले वो टू हैं, तो इसलिए ये ज्यादा बेटर लग रहा है। तो ये फ्री रेडिकल अगर आपको बनाना है तो यहाँ पे अगर अपन कहें तो ये जो साथ वाली लोकेशन है, क्योंकि जब ये बॉन्ड कट होता है तो यहाँ पे ये H की जगह क्या आ जाएगा, जो आप Br की एंट्री करा रहे हो वो Br आप यहाँ पे शो कर दो तो ये फ्री रेडिकल रह जाए। और अगर आप वो Br ये वाला फ्री रेडिकल रखना है तो आपको इस एक जगह पे Br की एंट्री करानी होगी, ठीक, समझ में आई बात। तो इसलिए ये वाला ऑप्शन अपन को ज्यादा बेटर लग रहा है कि आप उस Br की एंट्री इस लोकेशन पे जब इस बॉन्ड को कट करें तो ये वाला Br यहां जाके स्टे कर जाए।
तो यहाँ स्टे करे तो रिंग तो फाइव की फाइव ही रहेगी, ये तो ऑप्शन रॉन्ग हो गया। ये फाइव है, फाइव है, फाइव है, ये भी ऑप्शन रॉन्ग हो गया। इन दोनों फाइव में से ये दोनों कंडीशन जो मैंने आपके सामने रखी है, एक ये वाली एक ये वाली, तो यहाँ पे कंपेयर हो रहा है, ये ज्यादा बेटर है बेटा, ये देना है, ठीक है। चलो और देखिए इसके बाद 59 के बाद देखिए बेटा 60, 60 में क्या है, which is correct reaction. आपके पास ए बी और सी थ्री रिएक्शन दी हैं, उनमें से आपको करेक्ट देखनी है। फर्स्ट वाला जो पूरा कॉम्बिनेशन है इसको अपन कहते हैं ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में एमकेआर वाटर ऐड होता है, विदाउट रीअरेंजमेंट होता है। तो बेटा यहाँ पे मैं इस बॉन्ड को ओपन नीचे करूंगा और जो थ्री डिग्री प्लस बनेगा उस पर मैं OH एंट्री कराना चाहूंगा, जो इसने करा रखा है, परफेक्ट है। अगर मैं बी पे जाता हूं तो ये वाला पूरा कॉम्बिनेशन भी मेरे पास क्या है, वही सेम रिएक्शन है, hydroboration oxidation, sorry oxy oxymercuration demercuration, वो भी ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ये भी ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। अटैक कैसे कराना है, विदाउट रीअरेंजमेंट के एमकेआर वाटर ऐड। तो बेटा यहाँ पे मैं बॉन्ड ओपन यहाँ करूंगा और ये मेरी लोकेशन होगी जहां मुझे OH एंटर कराना है। तो ऐसा यहाँ पे इसने प्रोडक्ट में नहीं दिया, ये तो थ्री डिग्री पे चला गया, मतलब रीअरेंजमेंट कराने चला गया। तो बी तो बेटा रॉन्ग हो गई, ए बिल्कुल राइट है। अब आ जाइए सी पे, सी पे भी वही थर्ड रिएक्शन भी क्या है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन है, और वही सेम बात, आपको बॉन्ड ओपन करा के टू डिग्री पे OH एंटर कराना था, बिल्कुल टू डिग्री पे ही दिया है, तो सी भी प्रॉपर है, सी भी प्रॉपर है, ए भी प्रॉपर है, सी भी प्रॉपर है, तो आपका आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, सेकेंड आंसर। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये अपना हो गया सिक्सटी, सिक्सटी वन में देखिए क्या कहता है। सिक्सटी वन में which is correct statement when propene react with Br2 CCl4। भाई अगर आपके पास प्रोपीन हो, आप उसको Br2 CCl4 medium में रिएक्ट कराते हैं, तो इस रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा स्टेटमेंट आपको करेक्ट लगता है, आपको आइडेंटिफाई करना है correct statement. It gives vicinal dibromide. तो देखो बेटा होगा क्या, इस रिएक्शन में आपको मालूम है इस डबल बॉन्ड पे अटैक होगा और डबल बॉन्ड पे पाई बॉन्ड ब्रेक होकर के सिग्मा फॉर्म होगा, सिग्मा पे बी आर बी आर आएगा और नो डाउट वो विसिनल आएगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमें परफेक्ट लगता है, फर्स्ट स्टेटमेंट वाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट इसके बाद सेकंड स्टेटमेंट जो है, Intermediate is cyclic bromo, bromonium ion. बिल्कुल सही बात, जब आप ये रिएक्शन करवाते हैं तो आपको मालूम है यहाँ का जो इलेक्ट्रोफिलिक स्पीसी होता है वो क्या होता है, बी आर प्लस। वो बी आर प्लस जब एक एल्कीन से इंटरेक्ट करता है तो इंटरेक्शन में क्या होता है, बी आर यहाँ पे भी ऐड होता है और यहाँ पे भी एक ब्रिजिंग करता है। इसी ब्रिजिंग के चक्कर में तो इस रिएक्शन में रीअरेंजमेंट नहीं होते, ब्रिज्ड कार्बोकेटायन बनता है। इसमें हेलोजन एंटर होने की वजह से इसको अपन क्या कहते हैं, ब्रोमीन होने की वजह से क्या कहते हैं, ब्रोमीनियम। तो ये फर्स्ट भी सही है, सेकंड भी सही। Rearrangement product is possible, no, rearrangement की चांस नहीं होता बेटा। रीअरेंजमेंट का चांस जैसे ही ये ब्रिज बनता है ना, रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी नहीं रहती। हेलोजिनेशन में, हाइपोहेलस में, ऑक्सीमर्क्यूरेशन में, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में, ये कुछ एग्जांपल होते हैं एल्कीन रिएक्शन में जहां रीअरेंजमेंट का चांस नहीं होता। तो रीअरेंजमेंट वाली बात जो ये कह रहा है वो ठीक नहीं है। तो ए और बी सही है, तो ए और बी सही है तो इसका मतलब आंसर फाइनल क्या जाएगा, फोर जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद फिर। हाँ जी, नेक्स्ट रिएक्शन देखें क्या कहता है। Which is correct reaction. आपके सामने बेटा ए बी सी रिएक्शन है, आपको आइडेंटिफाई करना है करेक्ट रिएक्शन कौन सी है। फर्स्ट में बेटा उसने आपको दिया बेयर रिएजेंट। बेयर रिएजेंट का फंक्शन क्या होता है, अनसेचुरेशन टेस्टिंग। एक ईन में आइन में बेयर रिएजेंट डालते हैं, उसका कलर डिसअपियर होता है। एक तो बात नॉलेज के लिए ये थी, बट यहाँ, यहाँ पे वो ये नहीं जानना चाह रहा, यहाँ वो देखना चाह रहा है डबल बॉन्ड पे बेयर जो है वो OH OH को एंटी ऐड करता है क्या? नहीं भाई, ना तो बेयर एंटी ऐड करता है ना ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड करता है, दोनों सिन ऐड करते हैं, बनाते तो डाइओल है पर सिन डाइओल, तो इसलिए रॉन्ग हो गया ही। अगर आपको एंटी लेना है तो आप फिर आपको मालूम है क्या लेना होता है, पर एसिड और उसके बाद एसिडिक हाइड्रोलिसिस। सेकंड में जाइए, बेयर दिया और बेयर दे करके इस डबल बॉन्ड पे रिएक्शन दी है क्या? बिल्कुल नहीं। अब एक OH यहाँ एक यहाँ पे, ऐसा भी नहीं होता, कोई इस टाइप का प्रोसेस बेयर में नहीं होता है। बेयर में तो भैया एडजेसेंट कार्बन जिनमें डबल बॉन्ड है उसमें बेयर रिएजेंट क्या करता है, सिन डाइओल बनाता है, विस डाइओल बनाता है, विस डाइओल में भी सिन डाइओल बनाता है। तो ये बी भी बेटा रॉन्ग है। Baeyer reagent is acidic solution of osmium tetroxide, no, Baeyer reagent तो होता है के एम एन ओ फोर का बेसिक सॉल्यूशन और वो भी कोल्ड वाला, ये होता है बेयर रिएजेंट। तो बेटा सी भी रॉन्ग है। तो यहाँ पे अपन कहें करेक्ट, करेक्ट रिएक्शन कौन से वाली है, तो यहाँ पे से करेक्ट रिएक्शन करेक्ट स्टेटमेंट कुछ भी नहीं है, तो आपको देना चाहिए नन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा।
हाँ जी बच्चों, नेक्स्ट देखें अपने इसके अंदर, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपका 60 ये हो गया था, 62, 63 देखते हैं। 63 में क्या कह रहा है, the hydrocarbon having molecular weight 70, hydrocarbon के लिए बात कर रहा है, मोलिकुलर वेट उसका 70 है, give only monochloro product on chlorination in present in present of light. मतलब आपको मालूम है क्लोरीन हुआ, लाइट हुई, ये रिएक्शन होती है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, किसी एल्केन की रिएक्शन होती है, लेकिन उसमें एक कंडीशन दे रहा है कि आपका जो मॉलिक्यूल गिवन है ना, जिनमें भी आप देख रहे हैं, उसका मोनोक्लोरिनेशन, मतलब आप उसमें क्लोरीन वन ऐड करना चाहते हैं और उसका चांस सिंगल हो, मोनो, यहां उसने कहा ओनली मोनोक्लोरो प्रोडक्ट, ओनली मतलब वन प्रोडक्ट वहां पे फॉर्म होगा। फाइंड स्ट्रक्चर ऑफ हाइड्रोकार्बन। देखो बेटा यहां दो बातें, अगर अपन मोनो क्लोरिनेशन वन प्रोडक्ट की बात करें तो ये तो आपका ऑप्शन नहीं है। क्यों नहीं है? वो इसलिए नहीं है बेटा क्योंकि इसमें वन डिग्री कार्बन भी है, टू डिग्री भी है, और टू डिग्री के बाद अपन कहें तो थ्री डिग्री भी है, तो इसमें वन प्रोडक्ट कैसे बना लोगे आप? नहीं बना पाओगे, वन, वन से अबव नंबर आएगा प्रोडक्ट का। बात आती है सेकंड की और बात आती है थर्ड की। तो अगर फर्स्ट नहीं है तो सेकंड थर्ड दे दें। देखो सेकंड में ये कार्बन फोर डिग्री है जहां क्लोरिनेशन होगा नहीं, रिमेनिंग सब वन डिग्री है, मतलब ये मॉलिक्यूल अगर मैं ड्रॉ करूं तो ये वाला है, इसमें सभी के सभी कार्बन सिमिलर हैं और इनमें बिल्कुल चांस है कि इनका प्रोडक्ट जो है मोनो क्लोरिनेशन प्रोडक्ट वन ही फॉर्म होगा। एज यूजुअल अगर आप इस पे जाएं तो इसमें भी सभी कार्बन टू डिग्री हैं, आपको जो भी बेटर लगे क्लोरिनेशन करवाइए, प्रोडक्ट का नेम सेम होगा क्लोरोसाइक्लोपेंटेन। लेकिन अब आप दोनों ऑप्शन में से दोनों लेने जा रहे हैं, नहीं बेटा दोनों नहीं लेने, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ो। उसने वेट भी कहा है सेवेंटी, क्योंकि ये जो आप मॉलिक्यूल लेने हैं इसका फॉर्मूला है सी फाइव एच ट्वेल्व, क्योंकि पेंटेन है ये, और सी फाइव एच ट्वेल्व का जो मॉलिक्यूलर मास है कार्बन का ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व मल्टीप्लाई फाइव तो सिक्सटी तो कार्बन का हो गया और ट्वेल्व हाइड्रोजन का हो गया तो सेवेंटी टू हो गया ना। जबकि इसका फॉर्मूला क्या होता है सी फाइव एच टेन, क्योंकि किसी एल्कीन के लिए जो फॉर्मूला चलता है वो क्या चलता है C N H two N, इसके लिए बिल्कुल फिट बैठ रहा है, तो इसलिए आपका आंसर जो जाना है थर्ड। इजी है, बट अगर थोड़ा सा भी आपने यहाँ इसको चेक नहीं किया तो फिर आंसर आपका फोर्थ भी जा सकता था, ये मिस्टेक हो सकती थी। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद नेक्स्ट वाले में आते हैं बेटा 64 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहता है।
64 में देखो, आ, आपको ओजोनोलाइसिस कराना है, ओजोन गिवन है, वाटर गिवन है, जिंक यहाँ पे एब्सेंट है, तो आपको मालूम है क्या करना होता है, बॉन्ड तोड़ो, ऑक्सीजन जोड़ो, प्रोडक्ट तैयार है। लेकिन प्रोडक्ट में अगर कोई एल्डिहाइड है तो उसे एसिड में कन्वर्ट करो, क्योंकि जिंक नहीं दिया हुआ ना, ये इसकी ट्रिक होती है। तो यहाँ से आपका टू कार्बन का एल्डिहाइड जिसे एसिड में कन्वर्ट होना होगा, ये बेटा थ्री कार्बन का कीटोन एसीटोन फॉर्म होगा। ओनली कीटोन नहीं, गलत आंसर है, क्योंकि कीटोन और एसिड दो बन रहे हैं। ओनली एल्डिहाइड, एल्डिहाइड तो यहाँ बन ही नहीं रहा। फिर both aldehyde and ketone wrong है ये। कार्बोक्सिलिक एसिड एंड कीटोन बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि आपके पास जो मॉलिक्यूल है ना वो ये था, कटने के बाद ये तो बिल्कुल क्या बन जाएगा, एसीटोन कीटोन। लेकिन जो लेफ्ट वाला पोर्शन है वो पहले तो बिल्कुल एल्डिहाइड ही बनेगा, पर यहाँ पे आपको रिएजेंट में देखना है कि जिंक गिवन नहीं है, तो इसलिए इसको आपको एसिड में कन्वर्ट करना मस्ट था। तो आपको आंसर थर्ड नहीं फोर्थ लेना चाहिए। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, इसके बाद 65 में आइए। 65 में क्या कहता है, 65 में एक एल्कीन गिवन है, NaCl given है, एक्वस गिवन है, Br2 given है, पॉसिबल प्रोडक्ट बताना है। देखो बेटा यहाँ पहले ना आप ऐसा करो, आपकी रिएक्शन में जो इलेक्ट्रोफाइल हैं, जो न्यूक्लियोफाइल हैं, उनकी एक लिस्ट बना ले। आप रिएक्शन करा रहे हो NaCl की, तो Na plus electrophile count कर लो और Cl minus nucleophile count कर लो। फिर एक्वस AQ जो दिया है, जो मीडियम दिया है, मीडियम जो वाटर है ना, वाटर भी तो एक न्यूक्लियोफाइल होता है, ये भी न्यूक्लियोफाइल है। फिर Br2 जो आपको दिया गया है, Br2 में बेटा Br plus भी बन जाएगा, Br minus भी बन जाएगा, ये भी है। तो न्यूक्लियोफाइल में आपके पास तीन ऑप्शन है, इलेक्ट्रोफाइल में आपके पास एक ही ऑप्शन है। आप कहेंगे ये नहीं, ये स्यूडो, स्यूडो इलेक्ट्रोफाइल है, सोडियम प्लस इलेक्ट्रॉन गेन नहीं करता क्योंकि वो तो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन में है, तो बोले तो Br plus होगा। तो एक्चुअल में एक एल्कीन जो है वो सबसे पहले Br से इंटरेक्ट करती हुई इस तरह का एक हेलोनियम ब्रोमोनियम आयन बनाएगी। अब उसके बाद उसके अंदर जब बैक अटैक होगा तो बैक अटैक में ये सब इन्वॉल्व होंगे, Cl, OH, Br, क्योंकि उसने पॉसिबल प्रोडक्ट की बात की है। तो Br यहां जाकर के Br के अपोजिट में यहां कौन लगेगा, OH। क्यों? क्योंकि वाटर है। फिर Br के अपोजिट Br भी जाएगा क्योंकि Br भी है, और यहां पे Cl भी जाएगा, तो ऑल ऑफ these answer आएगा बेटा। ठीक है, तो फेमस रिएक्शन होती है, बिल्कुल क्लास में डिस्कस होती है। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद 66 पे आ जाइए बेटा। 66 में क्या कह रहा है? 66 में करेक्ट रिएक्शन बतानी, मतलब डायरेक्ट इंफॉर्मेशन है बेटा, अगर आपको रिएजेंट की डायरेक्ट परफेक्ट इंफॉर्मेशन है तो। ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड सिन डाइऑल बनाता है और सिन डाइऑल विस डाइऑल, तो ये सिन नहीं दिया, रॉन्ग हो गया। एल्केलाइन के M N O four Baeyer reagent होता है, सिन डाइऑल बनाता है, सिन नहीं बनाया, गलत हो गया। ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड और हाइड्रोलिसिस सोडियम बाइसल्फाइड में बिल्कुल सिन डाइऑल दिया है, परफेक्ट है। और एजी की प्रेजेंस में फिर बाद में हाइड्रोलिसिस करना, इसमें एंटी ओएच लगते हैं, ये सिन लगा दिए, ये भी गलत, ठीक है। तो बस एक ही इसमें राइट ऑप्शन था, क्योंकि आपको याद होना चाहिए बेयर और ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड तो सिंडाइओल बनाते हैं, और अगर आप पर एसिड या एजी की प्रेजेंस में O2 लेकर के पहले एपॉक्साइड बनाते हैं, एपॉक्सीडेशन, और फिर उसके अंदर हाइड्रोलिसिस करते हैं तो एंटीडाइओल बनता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए इसके बाद बेटा 67 पे आइए। 67 में क्या कह रहा है? 67 में देखो बेटा, which is correct free radical substitution reaction. FSR reaction के लिए करेक्ट बात कर रहा है, करेक्ट बताना है। रिएक्टिविटी ऑफ हेलोजन, ये हेलोजन की रिएक्टिविटी नहीं होती, हेलोजन में हाईएस्ट रिएक्टिव आता है फ्लोरीन, फिर आता है क्लोरीन, फिर आता है ब्रोमीन, फिर आता है आयोडीन। हाईएस्ट रिएक्टिव की वजह से इसकी रिएक्शन एक्सप्लोसिव होती है, इसकी रिएक्शन रिवर्सिबल होती है, ये रहेगा। तो फर्स्ट तो नहीं आएगा, सेकंड भी नहीं आएगा, क्योंकि दोनों में रिएक्टिविटी प्रॉपर नहीं है। फिर कहता है रिएक्टिविटी ऑफ एल्केन, ये भी मुझे परफेक्ट नहीं लग रही। क्यों? क्योंकि एल्केन में आपको मालूम है अगर थ्री डिग्री एच मिल जाए तो थ्री डिग्री एच को निकालने के बाद फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट ज्यादा बेटर होता है, तो ये वाला रिएक्टिविटी ऑर्डर भी नहीं है। और मैथेन पे क्लोरीनेशन सनलाइट में कराया, क्लोरोमेथेन बना, ये ठीक है बिल्कुल, ऐसा रिएक्शन होता ही। तो हेलोजन रिएक्टिविटी रॉन्ग है, एल्केन रिएक्टिविटी रॉन्ग बताई है। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद 68 पे आओ बेटा। 68 में क्या कहना चाह रहा है? 68 में देखिए क्या कहता है, करेक्ट रिएक्शन। आपके पास फोर रिएक्शन है, आपको आइडेंटिफाई करना है करेक्ट कौन से वाली है। आ, सब रिएक्शन के अंदर आपको जो रिएजेंट गिवन है H B R peroxide, Kharasch effect, A M K R product बनना, ये आ, अलग रिएक्शन होती है, इलेक्ट्रोफिलिक नहीं फ्री रेडिकल होती है। इनमें अटैकर कौन होता है? B R free radical. Target क्या होता है? एक ऐसी लोकेशन पे स्टे करना कि उसका इंटरमीडिएट अच्छा बने। बाकी सब याद रखने की बजाय लॉजिकल तरीका ये है। तो अगर मैं इस बॉन्ड को कट करता हूं और कट करने के बाद अगर मेरा बी आर वहां जाता है तो ज्यादा अच्छी बात है, क्योंकि वहां जाने से जो फ्री रेडिकल बनेगा वो बेंजीन बेंजीलिक लोकेशन पे बनेगा, ज्यादा बेटर होगा। क्या ऐसा इसमें हुआ? नहीं हुआ, तो रिएक्शन रॉन्ग है। आपको तो करेक्ट बतानी थी क्योंकि इसने बी आर की एंट्री गलत करवा दी, फेनिल के पास वाली करा दी, वैसे भी एम के आर करा दी है, तो ये तो एच बी आर में होता है, पेरोक्साइड के साथ थोड़ी होता है।
आगे वाले में गए, फिर वही बात, ये बॉन्ड अपने को कट करना है, एंट्री कहाँ करानी है, एंट्री यहाँ करानी है, बेंजिलिक बनाना है, बिल्कुल परफेक्ट दिया है, सेकंड बिल्कुल आंसर सही है, करेक्ट बताना था तो। थर्ड में जाइए, थर्ड वाले में हमने क्या किया, इसको कट किया, कट करने के बाद Br की जो एंट्री है वो मुझे यहाँ करानी है, क्यों? क्योंकि फ्री रेडिकल मेरे को यहाँ बेंजीन के बेंजिलिक लोकेशन पे रखना है, तो यहाँ पे रखना है। तो देखो ऐसा किया क्या इसने, नहीं किया, गलत करा दी, Br की एंट्री गलत है, तो इसलिए ये भी रॉन्ग कर दो। फोर्थ में जाइए, फोर्थ में भी क्या होगा, ये बॉन्ड कट होगा, बॉन्ड कट होकर के इस Br को यहाँ पे एंटर कराइए ताकि फ्री रेडिकल टू डिग्री बने। फ्री रेडिकल टू डिग्री बनेगा तो ज्यादा बेटर है। ऐसा नहीं किया इसने तो Br की एंट्री थ्री डिग्री पे करा दी, बिल्कुल गलत है। तो आंसर कौन सा हुआ, सेकंड हुआ। चलिए बस कंसेप्ट आपका स्ट्रोंग होना चाहिए बेटा, ये बार बार रिएक्शन आ रही है एच बी आर पेरोक्साइड की, आपके ध्यान में रहना चाहिए अटैकर कौन है, ये है, कहां अटैक करे, ऐसा अटैक करे जिससे फ्री रेडिकल बेटर बने। बाकी अपने को कुछ दिक्कत नहीं है, आपके पास मॉलिक्यूल होता है, आप Br की एंट्री करा के फ्री रेडिकल बना के देख लो क्या बेटर है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद नेक्स्ट क्या गिवन है, which is correct reaction. Correct reaction बतानी है तो फिर ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड की रिएक्शन में एंटीडाइऑल बना रहा है, करेक्ट कैसे है, इनकरेक्ट है। Br2 की रिएक्शन एल्काइन पे करा रहा है और वहां पे ब्रोमोएथीन बना रहा है, बिल्कुल इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि आपको Br2 की रिएक्शन आइन पे करानी है, दो बार कराओ, टेट्रा ब्रोमो प्रोडक्ट बनाओ ना कि मोनो ब्रोमो एथेन। और वैसे भी फोर वाला टू में कैसे कन्वर्ट हो सकता है, रॉन्ग है बेटा। थर्ड में जाए, आपको बेयर दिया और बेयर की प्रेजेंस में डबल बॉन्ड पे O H O H anti दिया, तो ये भी आपका रॉन्ग हो गया। लास्ट वाले में ओजोनोलाइसिस गिवन है, ओजोनोलाइसिस में जिंक भी गिवन है, तो बेटा क्या करना होता है आपको, एक एल्कीन पे जब रिएक्शन करवाते हैं हम यही वाली सेम रिएजेंट में, तो हमारा फंडा क्या रहता है, बॉन्ड तोड़ो, ऑक्सीजन जोड़ो, कार्बोनिल बनाओ। ये हमारा एल्कीन का ट्रिक है। तो ये वाली एल्काइन पे अप्लाई कर दो, ऊपर का नीचे का बॉन्ड ब्रेक कर दो, दो बॉन्ड ब्रेक होते हैं और कार्बोनिल बना दो, बिल्कुल बना रखा है। तो यही आपका आंसर है बेटा, आइन के अंदर ये रिएक्शन होगी तो। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी में क्या कहना चाहता है, सेवेंटी में देखते हैं बेटा क्या है। एल्कीन है, के एम एन ओ फोर है, हीट है, मतलब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन किसी एल्कीन का है और ये प्रोडक्ट फॉर्म हो रहे हैं, तो आपको एल्कीन बतानी है कौन से वाली। बेटा हिट एंड ट्रायल मेथड है, नीचे आपके पास मॉलिक्यूल गिवन है, कट करके देख लो, सिंपल सा फंडा है ओजोनोलाइसिस वाला।
बॉन्ड को तोड़ो, ऑक्सीजन जोड़ो, लेफ्ट साइड वाला मॉलिक्यूल और राइट साइड वाला मॉलिक्यूल हमें सेटिस्फाई कर रहा है क्या? लेफ्ट वाला तो बन रहा है one two three four butane two one, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है। राइट वाला one two three four five, five का पहले तो बनेगा एल्डिहाइड और फिर बन जाएगा एसिड, पेंटेनोइक एसिड। तो वन टू थ्री फोर फाइव, बिल्कुल हम फर्स्ट वाले ऑप्शन से ही सेटिस्फाई, यही आंसर है अपना। और देख लो बाकी, अगर आप इसको कट यहां से करते तो यहां से कट करने पे आपके प्रोडक्ट ही मैच नहीं कर रहे हैं, क्योंकि प्रोडक्ट जो बना रहा है ये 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 यहां वाला जो प्रोडक्ट कीटोन बनेगा फोर कार्बन का कीटोन थोड़ी है, तो गलत हो गया। इसको आप यहां से कट करते हैं तो कट करने के बाद ये जो कीटोन बन रहा है one two three four five six का, सिक्स का कीटोन आपके पास है ही नहीं, छोड़ दीजिए। इसमें अगर आप यहां से कट करते हैं तो भी मैच नहीं करता बेटा, क्योंकि ये भी एल्डिहाइड, ये भी एल्डिहाइड, दोनों एल्डिहाइड, तो दोनों एल्डिहाइड होते तो फिर वो एसिड में कन्वर्ट होते, तो ये भी नहीं है। चलो नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 71 देखिए। 71 में क्या कहना चाहता है? हाँ, 71 में आपको नॉर्मल हेक्सेन गिवन है और नॉर्मल हेक्सेन को chromium oxide, aluminium oxide, chromium या एल्यूमिनियम के ऑक्साइड पे seven seven three kelvin ten to twenty atmosphere pressure दे रहा है। तो इसमें क्या बनेगा? Final product is cyclohexane, final product is toluene. भाई ये सिक्स का है तो टोलुइन पे तो जाने का मतलब ही नहीं है। Final product obey Huckel rule of aromaticity. तो यहां पे अगर अपन कहें तो बोथ टू एंड थ्री, तो टोलुइन नहीं है तो टू एंड थ्री भी नहीं रहेगा। तो आपको आंसर जो देना है वो किसमें से देना है? वन और थ्री में से। तो आपको याद रहना चाहिए ये जो रिएजेंट आप ले रहे हैं ये एरोमेटाइजेशन का रिएजेंट है जो नॉर्मल हेक्सेन को बेंजीन में कन्वर्ट करता है और नॉर्मल हेप्टेन को टोलुइन में कन्वर्ट करता है। तो साइक्लोहेक्सेन नहीं, यहाँ पे आपको जो बताना था वो क्या था? थर्ड, क्योंकि ये कन्वर्ट होगा बेंजीन में और बेंजीन बिल्कुल हकल रूल को फॉलो करने वाला एक मॉलिक्यूल होता है। हाँ जी बेटा, नेक्स्ट इसके बाद देखें अपन 72 में देखिए बेटा क्या है। एक रिएक्शन की थीम गिवन है, मॉलिक्यूल गिवन है, रिएजेंट में एक्स नंबर में NaNH2 लीजिए, ए बनाइए, प्रोडक्ट बन, फाइनल प्रोडक्ट ये रहेगा। और फिर यहाँ वाई नंबर में आप NaNH2 लीजिए, ये प्रोडक्ट बनाइए, sum of X and Y. तो यहाँ ये जानना चाह रहा है कि आप NaNH2 के कितने मॉलिक्यूल इस पूरी प्रोसेस में कंज्यूम करवाएंगे। देखो बेटा क्या है, आ, यहां से ए पे जाना, तो अपने को मालूम है ये Br जो है ना वो यहां से यहां से H लेकर के इस तरह से डिहाइड्रोहेलोजिनेशन करेगा तो phenyl C triple bond C ये वाला प्रोडक्ट बना देगा। और इस पूरे प्रोसेस में आपको दो बार एलिमिनेशन करवाने के लिए NaNH2 कितने चाहिए? दो चाहिए, पर दो नहीं, आपको तीन काउंट कर रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि एक NaNH2 फिर आएगा, उसका फंक्शन क्या होगा? इस H को निकाल के इसको न्यूक्लियोफाइल में कन्वर्ट करना, और वो जो न्यूक्लियोफाइल है ना, अब यहाँ पे जब न्यूक्लियोफिलिसिटी आएगी तो सी एस थ्री आई पे वो अटैक करेगा एज ए न्यूक्लियोफाइल और आई को निकाल के आपको ये प्रोडक्ट देगा। तो ओवरऑल यहाँ पे X के नंबर में अगर अपन कहें तो कितने NaNH2 consume हो गए? थ्री। अब आप जाओ Y वाले में, Y वाले में रिएक्शन वही है, ये Br है, इस Br ने यहाँ के एच एच लेकर के, देखो रिएक्शन उसने सीधी डायरेक्ट खुद ही बता रखी है, इस वाले रिएक्शन में देख लो एल्काइन बना रखा है, तो ये H और Br जा रहा है, ये H और Br जा रहा है, दो बार एलिमिनेशन मतलब दो NaNH2 आप यहाँ पे कंज्यूम करेंगे, क्योंकि H को ले जाने का काम किसका होता है? NH2 base का। तो इस तरह से दो मॉलिक्यूल यहाँ पे कंज्यूम कर दो, तो टोटल कितने हो गए? थ्री और टू फाइव। तो आपका फाइनल आंसर जाएगा ये वाला। चलो और देखते हैं बेटा, नेक्स्ट देखिए 72 के बाद आ जाइए 73 पे। ये सीधी सीधी एनसीईआरटी की एक इंफॉर्मेशन है बेटा। इन जनरल एल्केन जो मॉलिक्यूल होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रेड्यूसिंग एजेंट, किसी भी रिएजेंट के रेस्पेक्ट में बहुत कम रिएक्टिव होता है, लेकिन स्पेसिफिक कंडीशन में हम उसे ऑक्सीडाइज कराते हैं। ये वही वही स्पेसिफिक कंडीशन है। कॉपर की प्रेजेंस में आपने एक स्पेसिफिक टेम्परेचर प्रेशर दिया तो वो अल्कोहल में ऑक्सीडाइज होता है, ठीक है। मोलिब्डेनम ऑक्साइड में कार्बोनिल बनाता है, ये भी ठीक इंफॉर्मेशन है, पर मोलिब्डेनम में वो अल्कोहल नहीं बनाता, ये रॉन्ग है। और KMnO4 की प्रेजेंस में जो थ्री डिग्री एच होता है ना एल्केन का, वो एक सेंसिटिव रिएक्टिव एच होता है, वो अल्कोहल में कन्वर्ट होता है, ये भी सही। तो आप एनसीईआरटी में अगर हाइड्रोकार्बन आपने रीडिंग लगाया है तो बिल्कुल उसके अंदर ये रिएक्शन गिवन है, तो ये आपकी रॉन्ग है, इनकरेक्ट ही आपको बताना था, थर्ड आएगा बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद 74 में आ जाइए। 74 में क्या कहना चाह रहा है? 74 में ये था, ये मॉलिक्यूल गिवन है, आ, पूरी सीक्वेंस फॉलो करते हुए आपको प्रोडक्ट बनाना है। देखो पहले इसने दिया एच बी आर परऑक्साइड, याद हो गया होगा अब तक तो। क्या करना होता है, इन दोनों का इंटरेक्शन का मतलब होता है बी आर जाएगा एक ऐसी लोकेशन पे जिससे बेटर फ्री रेडिकल बने। अब बेटा ये बॉन्ड कट होना है, बॉन्ड को कट होकर के बी आर को आप या तो यहाँ स्टे करा दो, यहाँ कराओगे तो टू डिग्री बन जाएगा, और अगर स्टे आपने यहाँ कराया तो फिर वन डिग्री बनेगा। तो यहाँ तो मैं नहीं कराना चाहूंगा, मैं तो टू डिग्री बनाऊंगा। तो इसका मतलब ये मेरी जो बेंजीन रिंग है बेंजीन रिंग जो थी इसके पास यहाँ पे अपन Br को स्टिक कराएंगे ताकि ये फ्री रेडिकल रहेगा मोर अल्फा एच वाला। चलो ये फाइनली प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर NaNH2 लिया, ये एलिमिनेशन कराता है, एलिमिनेशन कराता है तो बेटा ये H और ये Br निकाल दीजिए। HBr निकालोगे तो यहाँ पे क्या होगा, ऐसे वाला ऑप्शन रहेगा। अब इस ऑप्शन के ऊपर आप Br2 की रिएक्शन कराएंगे तो डबल बॉन्ड के ऊपर विस डाई Br बना दीजिए, ये बिल्कुल रॉन्ग ऑप्शन है। यहाँ पे Br कैसे जा रहा है, एज यूजुअल यहाँ जाएं, रिंग पे Br कैसे जा रहा है, कोई इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन थोड़ी हो रही है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। ये, ये वाले में फिर ये वाला Br गड़बड़ लगा दिया, तो इसलिए आपको आंसर जो देना है कौन सा देना है, सेकेंड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। इसके बाद 75 पे आओ। 75 में क्या कहता है, 75 में कह रहा है कोई मॉलिक्यूल लीजिए, HOCl से इंटरेक्शन करा के B बनाइए और उसमें वाटर लूज करके ये बनाइए। अब बेटा आपके पास ऑप्शन है, करके भी देख सकते हैं अपन। जैसे अपने पास प्रोपीन ले लें, प्रोपीन पे अपन HOCl के दो मॉलिक्यूल कैसे यूज करेंगे, कर ही नहीं पाएंगे। प्रोपीन पे तो आपको मालूम है HOCl एक बार ऐड होगा, दो बार क्यों होगा। नेक्स्ट देखो प्रोपाइन, अगर आपके पास प्रोपाइन है और HOCl है तो HOCl है तो आपको मालूम है Cl electrophile, ये न्यूक्लियोफाइल, तो बॉन्ड को ओपन आप यहां करेंगे फर्स्ट टाइम, तो ऐसा करने पे क्या होगा, बाहर Cl अंदर OH आएगा। फिर अपन कहते हैं ये वाला बॉन्ड यहाँ ओपन करना चाहिए क्योंकि प्लस को ऑक्सीजन के लोन पेयर का बेटर रेजोनेंस मिलता है, तो यहाँ पे इस साइड ओपन किया तो यहाँ OH, यहाँ OH, ये Cl Cl आया, तो वाटर लूज होने के बाद क्या था, कार्बोनिल बन गया। देखो बिल्कुल सीक्वेंस यहाँ पे मैच कर रही है, तो यही आपका आंसर है। प्रोपेनॉल, आपको आप ओल ले लेते और एसीटोन ले लेते, उसकी HOCl से इंटरेक्शन कैसे कराओगे, ईन और आइन पे तो अपने हाइपोहेलस की रिएक्शन करवाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। इसके बाद 76 में आइए। 76 में क्या कह रहा है, मॉलिक्यूल गिवन है, NBS की रिएक्शन है, अल्कोहलिक OH, NaOH की NBS है, अल्कोहलिक NaH है और फिर ओजोनोलाइसिस। देखो बेटा NBS जो होता है वो स्पेशलिस्ट होता है एलाइलिक या बेंजाइलिक फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन के लिए। तो आप बेटा यहां पे इस H को निकालिए, निकालने के बाद अपने मॉलिक्यूल में यहां पे आप ब्रोमिनेशन कर लीजिए, कर लिया। फिर जो अल्कोहलिक OH, NBS का फंक्शन ये है, तो अल्कोहलिक NaOH KOH का फंक्शन क्या है, एलिमिनेशन। तो Br के साथ वाला ये H जो है ये HBr निकाल के आपको प्रोवाइड कर देगा साइक्लोहेक्सा डाई। फिर वापस उसने NBS दे दिए, फिर NBS दे दिया तो आपको या तो ये वाली या ये वाली जो भी लोकेशन बेटर लगे वहां पे ब्रोमो एंटर करा दो। ये लो मैंने यहाँ पे एंटर करा दिया।
भाई बाकी बॉन्ड मेंटेन रहे, यहाँ ब्रोमो एंटर कर गया, फिर आगे दोबारा एलिमिनेशन का रिएजेंट दे दिया तो ये भी निकाल दीजिए बेटा। ये निकालने के बाद आपका प्रोडक्ट बन गया है बेंजीन, ठीक है। और बेंजीन बनने के बाद आपको दिया है ओजोनोलाइसिस, बॉन्ड को तोड़ो ऑक्सीजन जोड़ो, तो यहाँ पे टू टू कार्बन के मॉलिक्यूल फॉर्म होंगे। टू वाला जो होगा वो क्या होगा, एथ एन एल ये बनेगा। तो एथेनल की अगर मैं बात करूं तो ये रहा आपका एथ, एथ, एथेन डाइएल, या जिसको अपन ग्लाइऑक्सेल के नेम से भी जानते हैं। नेम क्या होता है, ग्लाइऑक्सेल फेमस नेम है, और ethane diol, ethane one two diol कह दो, एथेन डाइएल कह दो, ये चलेगा। चलो नेक्स्ट देखिए, इसके बाद बेटा 76 के बाद, हाँ जी 77 में देखिए, which is incorrect order for boiling point of alkene. Boiling point का ऑर्डर बताना है, तो बेटा बॉइलिंग पॉइंट जो है वो मोलिकुलर वेट के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होते हैं और ब्रांचिंग के इनवर्स प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो ये एक रिलेशन होता है। इसके बेस पे देख बेस पे देखें तो प्रोपेन और एन ब्यूटेन में प्रोपेन का बेटर होगा, नहीं हो सकता, मोलिकुलर वेट जिसका ज्यादा उसका अच्छा होगा। एन पेंटेन और नियो पेंटेन में से एन पेंटेन का अच्छा होगा, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि एन पेंटेन स्ट्रेट है, नियो पेंटेन ब्रांच्ड है, तो ब्रांचिंग जैसे जैसे इंक्रीज होती है वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होता है, तो ये परफेक्ट आंसर है बेटा। Next normal pentane normal butane, तो यहाँ भी अपन कहें तो ये भी प्रॉपर है, नॉर्मल पेंटेन का ब्यूटेन से अच्छा होगा ही। आइसोपेंटेन प्रोपेन, भाई पेंटेन और प्रोपेन में तो ये अच्छा होगा ही। तो अगले ने आपसे क्या कहा, इनकरेक्ट, तो इसलिए ये तीन राइट हैं। तो आंसर आपको जो देना होगा वो फर्स्ट देना होगा बेटा, क्योंकि तीन उसमें बॉइलिंग पॉइंट के परफेक्ट ऑर्डर आ रहे हैं, तो जो इनकरेक्ट है वो बताना है। नेक्स्ट देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 78, 78 में क्या है, 78 में देखिए dehydrohalogenation of will be in order, मतलब एक रिएक्टिविटी जानना चाहता है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। देखो बेटा यहाँ पे जो Cl है ये अपने H के साथ अगर रिलीज होता है, H और Cl दोनों रिलीज होते हैं, तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट जो फॉर्म करेंगे वो बनेगा ये टर्मिनल इन बनेगी, ठीक है, फोर की इन बन जाएगी। इसमें अगर आप जाओगे तो आपके पास ऑप्शन है कि ये H भी है, ये वाला H भी है, तो बहुत साइड वाले में से आप बोलो तो ये बना लोगे ब्यूट टू इन। और यहाँ पे अपन कहें जब आप इस H को और इस Cl को निकालोगे तो एक डाई इन बनेगी। तो सबसे बेटर कौन सी इन बन रही है, ये वाली, ये सेकंड नंबर पे, ये थर्ड नंबर पे, क्योंकि इसके पास अल्फा एच मोर है सिक्स है, इसके पास अल्फा एच टू है, और यहाँ पे अपन कहें तो रेजोनेंस है। तो सबसे बेटर डीहाइड्रोहेलोजिनेशन किसमें होगा, थर्ड में। थर्ड सबसे बेटर एक ही ऑप्शन में दे रखा है, सेकंड ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि एलिमिनेशन रिएक्शन जब आप करवाते हैं तो एलिमिनेशन में प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी भी एक इशू रहेगी, तो प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी से भी अपन उस क्वेश्चन को करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद 79 देखिए, 79 में क्या कहना चाहता है। 79 में मॉलिक्यूल गिवन है, बी are to sunlight की रिएक्शन दे रहा है, तो ये जो लोकेशन है ना बेटा, यहाँ पे जो H present है इस H को कट कर दीजिए और Br की एंट्री करा दीजिए, तो जो प्रोडक्ट होगा वो इस टाइप का, यहाँ 3 डिग्री पे ब्रोमिनेशन होगा क्योंकि हाई सेलेक्टिव होता है ब्रोमिनेशन। ये होने के बाद एल्कोहलिक OH, एल्कोहलिक OH यहाँ का कार्बन का H भी ले सकता है, ये भी ले सकता है या ये भी ले सकता है, ये दोनों लेगा तो प्रोडक्ट सेटजेफ बनेगा। तो यहाँ पे अपन इन दोनों में से किसी को यूज करेंगे तो H और Br को निकालेंगे और जो एल्कीन बनेगी वो ऐसी बनेगी। और एल्कीन बनने के बाद अगर अपन कहें, ये था अपने बस, तो ये अपन ने एल्कीन बना ली। अब इस एल्कीन के बनने के बाद कह रहा है एच बी आर की रिएक्शन, एच बी आर की रिएक्शन आपको मालूम है कौन सी होती है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होती है तो बॉन्ड को ओपन करिए और बॉन्ड को ओपन करके यहाँ पे क्या एंटर करा दीजिए, बी आर एंटर करा दीजिए, ठीक है। तो ये वाला प्रोडक्ट आपका फॉर्म हो जाएगा और तो कोई ऑप्शन नहीं है इसमें। नेक्स्ट देखिए बेटा, 79 के बाद आ जाइए आप 80 पे। 80 क्या कह रहा है, एकाइन है, ओजोनोलाइसिस कराना है, ओजोन है, एक्स लें। अब एक्स में आपको मालूम है कि ओजोन के साथ आपको क्या लेना चाहिए, केवल वाटर लेना चाहिए या वाटर और जिंक लेना चाहिए। तो अगर आप ओनली वाटर लेते हैं तो ये प्रोडक्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ से ये कट होकर के एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, इसलिए आपको जिंक वाटर लेना चाहिए। जिंक वाटर लोगे और एच टू ओ टू नहीं, एच टू और इन दोनों में से ही कंपैरिजन था। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए, इसके बाद मॉलिक्यूल गिवन है alcohol, concentrate H two S O four, product one product two. तो बेटा यहाँ पे अपन कहें तो ये जो अल्कोहल गिवन है ये वाला है। अब प्रोडक्ट वन और टू क्या है, अगर आप इसको कंसंट्रेट एच प्लस में रिएक्शन करवाते हैं तो एक तो ये है कि आप इस तरह डिहाइड्रेशन करके फॉर्म कर सकते हैं ब्यूट टू इन, और या फिर आप ये वाला एच और ये OH लेकर के फॉर्म कर सकते हैं ब्यूट वन इन। हालांकि ये वाला प्रोडक्ट यहाँ पे मेजर रहेगा क्योंकि डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल में सेटजेफ प्रोडक्ट हम फॉर्म करते हैं। तो देखें क्या कहता है, which is not true regarding the product. जो प्रोडक्ट के बारे में है वो क्या आ, आ, अपन कहें तो राइट नहीं है, ट्रू नहीं है। Product one and two are position isomer, ये तो बिल्कुल ठीक है बेटा क्योंकि एक ब्यूट टू इन है एक ब्यूट वन इन है, तो बिल्कुल पोजीशन आइसोमर है, ट्रू है ये तो, ये अपना आंसर नहीं है क्योंकि उसने कहा not true. चलो, product one and two contain the same number of sp3 sp2 carbon. तो देखो बेटा यहाँ दोनों मॉलिक्यूल में ऑब्जर्व करें तो दो कार्बन तो आपके sp2 आ जाएंगे और बाकी दो कार्बन sp3 आ जाएंगे, तो ये भी राइट स्टेटमेंट है।
The yield the, the the yield of product one and two is same. ये आपका आंसर है बेटा, क्योंकि ये स्टेटमेंट वैसे राइट नहीं है, स्टेटमेंट राइट नहीं है। क्यों? क्योंकि दोनों का प्रोडक्ट यील्ड कैसे सेम आएगा? ये सेटजेफ है, ये हाफमैन प्रोडक्ट है, और रिएक्शन ओबे सेटजेफ रूल, बिल्कुल अगर मैं इस प्रोडक्ट को मेजर बताता हूं तो सेटजेफ रूल को फॉलो करती। तो थोड़ा सा बस इसमें क्या है, क्वेश्चन इजी है, बट यहाँ पे क्वेश्चन में लैंग्वेज में ध्यान देना, नो ट्रू रिगार्डिंग, तो ट्रू तो है वन टू फोर, और जो ट्रू नहीं है वो कौन सा है, थर्ड। क्लियर है? चलो और देखिए इसके बाद 82 में देखते हैं। 82 में क्या कहना चाह रहा है? 82 में कहता है हाइड्रोकार्बन X है, C four H eight का है, add on one mole of hydrogen give another hydrocarbon. Four carbon eight hydrogen का मॉलिक्यूल है जिसमें आप वन मोल H2 को ऐड करते हैं तो वो अदर हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पे देखो मैं one two three four five six answer से बाहर हो गया, one two three four five six answer से बाहर हो गया। तो आपको जो काम करना है बेटा इन दोनों पे करना है, या तो ब्यूट टू इन पे या ब्यूट वन इन पे, क्योंकि आपको जो फॉर्मूला दिया है तो थोड़ा सा आप ऑप्शन पे काम कर लें तो ज्यादा इजी रहता है। चलो आगे क्या कहता है, अब ये कहता है one mole of hydrocarbon give another hydrocarbon and also decolourise bromine water. बिल्कुल दोनों के लिए ऑप्शन है। आप इस पे वन मोल H2 की रिएक्शन करवा दीजिए तो वो अनदर हाइड्रोकार्बन जिसमें कन्वर्ट होंगे उसका नेम ब्यूटेन होगा, और Br2 का कलर दोनों ही डिसअपियर करते हैं क्योंकि दोनों ही अनसेचुरेटेड हैं। X react with KMnO4 in presence of acid. KMnO4 acid जो आपका मॉलिक्यूल है वो KMnO4 acidic medium में इंटरेक्ट करके two mole of same carboxylic acid given. तो बेटा यहां पे ये जो स्टेटमेंट है ना ये डिसाइडिंग आंसर के लिए। KMnO4 acidic medium एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन है, उसमें क्या होता है, बॉन्ड कट होता है, बॉन्ड कट होकर के दोनों दोनों पोर्शन जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं, पर वो सेम होने चाहिए, तो सेम तो बेटा थर्ड में होंगे क्योंकि बहुत सिमेट्रिक मॉलिक्यूल है, सिमेट्रिक मॉलिक्यूल को कट करोगे बहुत साइड से एसिटिक एसिड बन जाएगा, तो ये आपका आंसर था, ठीक है। बस तो ये एक लैंग्वेज बड़ा आ जाना, तो आप थोड़ा सा उसको देखिए। स्टेप जैसे फर्स्ट स्टेप में मैंने फॉर्मूला देख करके दो ऑप्शन यहाँ पे रिलीज कर दी, फिर बाकी के लिए मैंने और पूरे स्टेटमेंट देखे तो बाकी क्लियर हो जाता है। तो टफ नहीं होता पर थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है इस टाइप का क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट देखिए बेटा, अब आपके पास है 83। 83 में क्या है, propane can be best prepared by the reaction. आपको बनाना है प्रोपेन, ये आपका टारगेट है, और Best यील्ड के साथ। तो बेटा ये जो प्रोसेस है ये तो Best नहीं कहूंगा, ये तो वुड्स की डीमेरिट होती है। ये रिएक्शन जो है वो आपके सामने वुड्स है, और वुड्स में टू डिफर वेराइटी के हेलाइड लेने पे मिक्सचर बनता है, क्योंकि आपको लगता है कि मैं एथिल और मेथिल को ऐड करके प्रोपेन बना दूंगा, ओनली ये प्रोडक्ट नहीं बनेगा, अदर प्रोडक्ट भी बनेंगे, डिस्प्रोपोर्शनेशन भी होगा, तो अच्छा नहीं है। ये अपन कहें तो ये कोल्बे की मिक्सिंग है, ये भी अच्छी नहीं मानी जाती। वुड्स का मॉडिफाइड फॉर्म होता है बेटा कोरे हाउस, और बिल्कुल कोरे हाउस एक परफेक्ट मेथड है इसका। ये एथिल और ये मेथिल दोनों आपस में ऐड होकर के बिल्कुल प्रोपेन बना देंगे, ये होता है। तो वुड्स रिएक्शन करवाई जाती है, वहां आपको कोरे हाउस बताते हैं, ये कोरे हाउस मेथड है। कोरे हाउस मेथड बिल्कुल अल्टरनेट होता है और होता भी इसलिए ये। और ये जो है रिएक्शन ये प्रोपेन बनाने की है ही नहीं, CO2 निकलने के बाद एथेन फॉर्म होगा, ये तो आपका डीकार्बोक्सिलेशन है। आंसर थर्ड रहेगा इसका। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद क्या कहता है, 84 में देखो क्या कह रहा है। 84, in presence of peroxide HCl and HI do not give anti Markovnikov addition of alkene because. भाई आप पेरोक्साइड का प्रेजेंस भी ले लें तो HCl और HI के अंदर जो है वो एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होते, HI में भी नहीं होता, HCl में भी नहीं होता और HF में भी नहीं होता, क्योंकि इसके पीछे एक मेन रेस्पॉन्सिबल फैक्टर होता है, जो चैन प्रोपेगेशन रिएक्शन है उनमें से कोई एक रिएक्शन एंडोथर्मिक हो जाती है। जैसे HI लेते हैं तो HI का जो I बल्कि है उससे रिएक्शन फर्स्ट जो होती है वो एंडोथर्मिक हो जाती है, और जब आप HF HCl लेते हो तो इनकी बॉन्ड एनर्जी हाई होने की वजह से जो चैन प्रोपेगेशन की भी रिएक्शन है वो एंडोथर्मिक होती है। बाकी देखो क्या कहता है, all the steps are endothermic both the case. नहीं, ये तो नहीं, सभी के सभी स्टेप्स तो एंडोथर्मिक नहीं होते, एंडोथर्मिक एक होता है भाई। जब आप HI लेते हो तो फर्स्ट स्टेप और HF HCl में second step. One of the oxidizing and other is reducing, नहीं, one of the chain propagation step is endothermic in both the case, ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर है बेटा। All the steps are exothermic, अगर एक्सोथर्मिक होते हैं फिर रिएक्शन क्यों नहीं होती, एक्सोथर्मिक HBr peroxide में होते हैं तो ठीक है बेटा, ये ये आपको आंसर देना चाहिए थर्ड, क्योंकि जब आप HI लेंगे और HI किसी एल्कीन के ऊपर एंट्री करना चाहेगा आई फ्री रेडिकल बनके, तो उसकी जो एंट्री है वो एंडो हो जाएगी। और आ, बात अगर मैं फ्लोरोक्लोरो की करूं तो फ्लोरोक्लोरो बड़े आराम से एंटर तो कर जाएगा, फर्स्ट स्टेप तो उसका हो जाएगा, लेकिन जब उसको लास्ट में HF या HCl को H देने की बात आएगी तो ये स्टेप उसका एंडोथर्मिक होगा, तो एक स्टेप एंडोथर्मिक हो जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद 85 पे आइए। 85 में क्या कहना चाह रहा है, 85 में which one of the following will not give allylic substitution product. देखो बेटा NBS तो होता ही एलाइलिक के लिए है और ये डबल बॉन्ड के नेक्स्ट लोकेशन पे एलाइलिक प्रेजेंट है, मतलब अगर इथाइल दिया है ओपन कर लो, ये एलाइलिक पोजीशन है, यहाँ पे आराम से ब्रोमिनेशन हो जाएगा। सेकंड वाले में भी आपके पास एलाइलिक है, क्लोरिनेशन हो जाएगा, पूरी फेवरेबल कंडीशन है। लेकिन ये ईन और ये Br2, ये एलाइलिक रिएक्शन की कंडीशन ही नहीं है बेटा, ये तो एक ईन के ऊपर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, एंटी एडिशन है। इस डबल बॉन्ड के ऊपर पाई बॉन्ड ब्रेक होकर के सिग्मा फॉर्म होगा, सिग्मा पे Br आएगा, ये एलाइलिक टाइप की रिएक्शन नहीं होगी। तो यही आपका आंसर है।
नेक्स्ट लास्ट वाले में अपन कहें तो ये आपको एक प्रोसेस बताया जाता है क्लोरीनेशन का Best वे। तो यहाँ पे भी अपन ये, ये जो लोकेशन है इसका एलाइलिक लोकेशन पर रिएक्शन करा सकते हैं, क्योंकि एल्केन से क्लोरो एल्केन बनाने का एक Best मेथड होता है ये वाला। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए इसके बाद 86 में आइए बेटा। 86 में क्या कह रहा है, 86 के अंदर देखें अपने तो 86 में in which of the following Hofmann elimination product is major. Hofmann product major बताना है। तो भाई अल्कोहल डिहाइड्रेशन तो अपन कहें तो हाफमान से नहीं होता। Potassium tertiary butoxide, potassium tertiary butoxide एक बल्कि बेस होता है और बल्कि बेस की प्रेजेंस में एलिमिनेशन हाफमान बिल्कुल होते हैं बेटा। ये Br के साथ ये इस H को ही यहाँ से रिलीज कर पाएगा, इस वाले कार्बन पे नहीं कर पाएगा, तो ये H और ये Br जाएगा, बिल्कुल हाफमान बनेगा। सेकंड हाफमान की रिएक्शन है। अल्कोहलिक KOH अगर रिएक्शन करा रहे हो तो अल्कोहलिक KOH में पहली बात तो यहाँ पे बेटा बीटा H ही नहीं, बीटा H नहीं है तो डायरेक्ट तो आप एलिमिनेशन करा ही नहीं पाओगे, तो डायरेक्ट एलिमिनेशन नहीं करा पाओगे तो इसका मतलब आपको ये रीअरेंज करने के बाद बाद में आपको एलिमिनेशन कराना है, तो वो हाफमान कैसे होगा, सर जेफ होगा। तो आपको जो आंसर देना है वो ओनली सेकंड देना है। सेकंड में ऐसा है जहां आप क्या बनाएंगे, हाफमान बनाएंगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए इसके बाद 87, 87 में क्या गिवन है, 87 में आपके पास आइन है, आइन के ऊपर आप रिएक्शन करवा रहे हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में क्या है, लेस क्राउडेड लोकेशन पे बोरोन जाता है और वहीं पे फर्दर OH आता है। तो यहाँ पे आपका जो लेस क्राउडेड लोकेशन है वो ये वाला कार्बन है, यहाँ पे बोरोन और यहाँ पे OH आना है। तो फाइनली अगर आप यहाँ OH लगाते हैं लास्ट में, AMKR water add कर लो, ऐसे होगा, और फिर उस इनॉल को कीटो में कन्वर्ट करोगे तो क्या होगा, एल्डिहाइड। तो यहाँ पे अपन देखें तो थ्री कार्बन कंटेनिंग एल्डिहाइड जो है, ये फर्स्ट ऑप्शन देख रहे हैं आप, यही होगा। नेक्स्ट देखिए इसके बाद 88, sodium acetate is electrolysed under Kolbe electrolysis, give possible product. Sodium acetate, ये बेटा जी अपने पास है सोडियम एसीटेट। अगर आप इसको कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस करवा रहे हैं तो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस का डायरेक्ट प्रोडक्ट बताने का तरीका तो ये है, NaOH चला गया, ये चला गया और इन दोनों की कपलिंग हुई और कपलिंग होकर के क्या बन गया, एथेन। एथीन बनने का कोई चांस यहाँ नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज ये बताई जाती है, डिटेल मैकेनिज्म में हम जाते हैं, आयनिक और फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है। ये आयन है, इलेक्ट्रॉन लूज करके ये बनाता है ये वाला फ्री रेडिकल, और इस फ्री रेडिकल के साथ इसके कट होने के बाद एक मेथिल फ्री रेडिकल भी बनता है, और ये दोनों फ्री रेडिकल अटैच हो जाएं तो एक एस्टर बनने का भी चांस होता है। तो फर्स्ट का भी चांस है, थर्ड का भी चांस है, क्योंकि ऑप्शन अपने को ये भी दिया हुआ है, तो इसलिए अपन को फोर्थ आंसर देना चाहिए, ये नहीं, फोर्थ ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि उसमें दोनों कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए बेटा इसके बाद 89, 89 में क्या कहना चाह रहा है? 89 में hydrocarbon C six H ten give white PPT with Tollens reagent. Tollens के साथ व्हाइट पीपीटी देने वाला मॉलिक्यूल अपन कहें तो फर्स्ट नहीं हो सकता, सेकंड हो सकता है, थर्ड नहीं हो सकता, फोर्थ हो सकता है। अब आप कहेंगे ये क्या आइडेंटिफिकेशन है? बेटा टोलेन के साथ जो टर्मिनल एल्काइन होती है ना, उसका टर्मिनल एल्काइन का एसिडिक एच रिप्लेस होकर सिल्वर को सेटल करके व्हाइट पीपीटी देता है। तो टर्मिनल एल्काइन या तो मेरी सेकंड में है या टर्मिनल फोर्थ में, तो व्हाइट पीपीटी बन जाएगा। लेकिन hydrocarbon C six H ten give white PPT, अब आपको आंसर एक चूज करना है, यहाँ पे तो दो आंसर आ रहे हैं, तो अपना चेक करो सी सिक्स एच टेन कौन से वाला है, one two three four five six, ये भी सिक्स कार्बन का है, one two three four five six, ये भी सिक्स का है, पर यहाँ थ्री और टू फाइव और टू सेवन और टू नाइन और वन टेन, तो सी सिक्स एच टेन इसमें आ रहा है। और यहाँ पे आप देखो थ्री फोर फाइव, फाइव और टू सेवन और एट, तो इसलिए ये भी आंसर आपको कट करना होगा। फाइनल आंसर आपका जो जाएगा ये फार्मूला पे बेस्ड, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए, इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन अपना क्या है। लास्ट क्वेश्चन आपका ये था, अच्छा क्वेश्चन है ओजोनोलाइसिस का। आपको जो मॉलिक्यूल गिवन है वो ऑर्थोजाइलिन गिवन है, ओजोनोलाइसिस प्रोडक्ट आपसे पूछ रहा है। इसमें बड़ी एक खास बात है बेटा, ये जो बेंजीन है ना, इन जनरल इसमें बॉन्ड की लोकेशन का कोई बड़ा इंप्रेशन नहीं आता, लेकिन ओजोनोलाइसिस में बड़ा इंप्रेशन आता है। ये आपके पास ऑर्थोजाइलिन ऐसे ड्रॉ कर लें आप, और एक आप ऑर्थोजाइलिन को ऐसा ड्रॉ कर लें। मैथिल तो देखो यहीं रहना है, लेकिन बॉन्ड की लोकेशन अंदर की अगर आप चेंज कर दें और आप ओजोनोलाइसिस ट्रिक से प्रोडक्ट बनाएं तो देखो क्या खास बात आती है। इससे प्रोडक्ट अलग आएंगे, इससे प्रोडक्ट आपको अलग मिलेंगे। इससे आपको दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं, कौन से? ग्लाइऑक्सैल, एथेन डाइऑल, ये बन रहा है भाई आपका प्रोडक्ट ये वाला है। टू प्रोडक्ट तो ये बने और वन प्रोडक्ट ये जो बना ये कौन सा था? ये वाला, जिसको हम कहते हैं मिथा डाई मिथाइल ग्लाइऑक्सैल। पर अगर अपन यहां जाते हैं तो ये तो बेटा बिल्कुल ग्लाइऑक्सैल बन गए, लेकिन जो साथ वाले बाकी दो प्रोडक्ट हैं वो क्या बन रहे हैं? वो बन रहे हैं मिथाइल ग्लाइऑक्सैल, और वो भी कितने? टू। ठीक, तो दोनों में प्रोडक्ट अलग अलग आता है। तो फाइनली हम इसमें कहते हैं दोनों प्रोडक्ट बताने होते हैं, बस यही इसमें कंफ्यूजन होता है, यही इस क्वेश्चन को स्पेशल बनाता है। ग्लाइऑक्सैल दे दिया, एसिटल्डिहाइड तो बेटा बन ही नहीं रहा, छोड़ दीजिए। ग्लाइऑक्सैल दे दिया, डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सैल दे दिया और मिथाइल ग्लाइऑक्सैल दे दिया, सारे ऑप्शन कवर कर दिए। देखो ग्लाइऑक्सैल भी है, डाईमिथाइल भी है और मिथाइल ग्लाइऑक्सैल भी है, और किसी के अंदर कवर नहीं हो रहा। यहाँ पे इसने दे दिया, ये अलग ही प्रोडक्ट है, ये भी नहीं लेना है। यहाँ पे भी इसने पूरे ऑप्शन, ये अगर आप एक सिंगल मॉलिक्यूल लेकर के जाइलिन को अगर एक ही फॉर्म में जैसे दिया है डायरेक्ट यहीं से काट के सोचेंगे तो फिर प्रॉपर आंसर नहीं आएगा। बस इसमें ट्विस्ट यही था क्वेश्चन में।
ये आपका सेकंड आंसर आएगा बेटा, ठीक है। तो ऑर्थोजाइलिन में ये ध्यान रखना है, बॉन्ड की लोकेशन बदलने से प्रोडक्ट चेंज होते हैं, तो सारे प्रोडक्ट कवर करने होंगे आपको। क्लियर? चलो तो बच्चों बहुत बढ़िया से आपने इसका सॉल्यूशन देख लिया है। कोई आपका जो डाउट रहा होगा, पेपर आपका वैसे अच्छा हुआ है, और भी कोई डाउट है तो वो बिल्कुल दूर हो गया होगा। Thank you, फिर मिलते हैं। जय CLC बच्चों।